विमन्स प्रीमियर लीग के पहले सीजन से रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर बाहर हो गई है। पुर्शो की तरह महिला टीम का भी चैंपियन बनने का सपना तूट गया। आरसीबी ने टीम इंडिया की स्टार खिलाडी स्मृती मंधाना को सबसे महंगी कीमत पर खरीदा था। आरसीबी ने मंधाना को 3.4 करोड रुपे में अपने साथ जोड़ा था और टीम की कप्तानी की जिम्मेदारी सौपी थी। लेकिन मंधाना अपनी टीम को प्ले आफ्स में ले जाने में भी कामियाब नहीं हुई। वहीं आरसीबी ने आस्ट्रेलिया की स्टार ओल राउंडर एलिस पैरी को 1.7 करोड रुपे की भारी भरकम कीमत पर अपने साथ जोड़ा था। आरसीबी फैन्स को उमीद थी कि फ्रेंचाइजी ने एक अच्छी टीम चुनी है जो की पहला खेताब दिलाएगी लेकिन टीम टूर्नामेट से पहले ही बाहर हो गई। विमेंस प्रिमियर लीग में आरसीबी ने अपने लगातार 5 मैच हारे। स्पृती मंदाना की अगवाई में आरसीबी ने अब तक 7 मैचों में से सिर्फ 2 में जीत हासिल की है और 5 मैच में टीम को हार का सामना करना पड़ा है। पॉइट स्टेबल में आरसीबी चौथे नंबर पर है। वहीं स्टूर्नामेट में स्पृती मंदाना के बल्ले से ज्यादा रन नहीं निकले। उन्होंने साथ मैचों में 17.84 की आउसत से 125 रन बनाए है। इस दोरान उनका स्ट्राइक रेट 114.67 का रहा है। वहीं गेंदबाजी में रेनुका सिंग भी कमाल नहीं कर पाई। आरसीबी ने रेनुका सिंग ठाकुर को 1.5 करोड रुपे में खरीदा था। इसके अलावा रिचा घोश का बल्ला भी नहीं चल पाया RCB ने रिचा को 1.9 करोड रुपे में खरीदा था मुंबई इंडियन्स और दिल्ली कैपिटल्स पहले ही प्ले आफ्स में जगा बना चुकी है उसके बाद यूपी वारियर्ज ने आज यानि की 20 मार्च को गुजरात जाइंट्स को एक रोमांचक मुकाबले में तीन विकेट से हरा कर प्ले आफ्स के लिए क्वालिफाई कर लिया ग्रुप मुकाबलों के बाद रैंकिंग में टॉप पर रहने वाली टीम सीधे फाइनल में पहुँचेगी वहीं दूसरे और तीसरे स्थान पर रहने वाली टीम के बीच एलिमिनेटर मैच खेला जाएगा इसमें से जो भी टीम जीतेगी वो फाइनल में एंट्री पालेग बेराल RCB फैंस के लिए ये बुरी खबर है कि पुरिशों के तरह ही महिलाव RCB टीम भी अपनी टीम को प्लेइआफ्स में पहुचाने में कामियाब नहीं हो पाई इसी तरह से RCB फैंस का दिल एक बार फिर से तूट गया और टाइटल का इंतजार लंबा हो गया तीम उस्देश और इंडिजितल